हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं मल्टी करेंसी के बारे में। तो मल्टी करेंसी में कैसे काम करते हैं, जैसे मान लो हमारा कोई कस्टमर है आउट ऑफ इंडिया से, जैसे हम इंडिया से बिलोंग करते हैं तो हमारा कोई कस्टमर बाहर से बिलोंग करता है इंडिया से, तो वो हमें पेमेंट कैसे देगा यूएसडी में, मतलब डॉलर में देगा या यूएन में देगा, अलग करेंसी में देगा, ठीक है। तो उसे एडजस्ट कैसे करते हैं, अलग करेंसी में पेमेंट रिसीव करना और पेमेंट करना वो कैसे एडजस्ट होता है, वही आज हम चेक करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए पहले एक कंपनी क्रिएट कर लेते हैं, या फिर हमारी पहले से ऑलरेडी बनी हुई कंपनी है उसे ही सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मैंने ये बना रखी है at the rate study with C S हमारे चैनल के नाम से, ये सेलेक्ट कर रखी है। तो एफ इलेवन में प्रेस करके अकाउंटिंग फीचर्स में जाएंगे। सबसे पहले तो इन्वेंट्री में नहीं, हमें क्या करना है कि करेंसी पे काम करना है। तो करेंसी हमारा अकाउंटिंग का फीचर है, सबसे बड़ी बात तो ये है। तो हम क्या करेंगे, एफ इलेवन प्रेस करेंगे करेंसी यस करने के लिए। अभी हम इंडिया में काम कर रहे हैं तो आर एस में काम कर रहे हैं, रुपीज़ में काम कर रहे हैं ना। तो इसी के लिए पहले हमें मल्टी करेंसी, मतलब एक से ज़्यादा करेंसी अलाउ करने के लिए मल्टी करेंसी को यस करना पड़ेगा। तो यस कैसे करेंगे, एफ इलेवन प्रेस करेंगे और ये अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे। तो देखो यहाँ पर ये फोर्थ स्टैंडर्ड पे दिखाई दे, फोर्थ नंबर पे दिखाई दे रहा होगा एनेबल मल्टी करेंसी। इसे वाई से प्रेस यस कर लेता हूँ मैं एक बार और एंटर एंटर करके इसे पास कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ तक हो गया ये हमारा। बैक जाते हैं हम एक बार। तो सबसे पहले अकाउंटिंग फीचर्स में जाएंगे, अकाउंटिंग इन्फो में, तो यहाँ पे करेंसी दिखाई दे रहा होगा आपको, करेंसी दिखाई दे रहा है। तो अब ये हमें करेंसी क्रिएट करनी है। डिस्प्ले में चेक कर लेंगे, पहले से हमारा रुपीज़ तो आईएनआर तो बना हुआ है, पहले से ही बना हुआ होता है क्योंकि हम इंडिया में काम कर रहे हैं इसलिए। तो अब हमें क्या करना है, दूसरी करेंसी क्रिएट करनी है। तो क्रिएट पे जाएंगे और यहाँ पे क्रिएट कर देंगे शिफ्ट के साथ। चलो मैं डॉलर में क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। एक डॉलर में समझा देता हूँ आपको, बड़ी वीडियो लेंथ ही नहीं करनी क्योंकि थोड़ा जल्दी समझ में आ जाना चाहिए। और आप प्रैक्टिस करिएगा दूसरी करेंसियों के साथ ऐसे ही, जैसे कि मैं यहाँ पे इसका फॉर्मल नेम डाल देता हूँ यू एस डी, ठीक है। एंटर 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 करके ये मैंने काम कर दिया है। अब एक करेंसी बन गई है हमारी, ठीक है। करेंसी बनाने के बाद अब जिससे हम माल खरीद रहे बेच रहे हैं, जिससे खरीदेंगे या उससे बेचेंगे, जैसे मान लो मैंने एक एंट्री करनी है, उसके लिए पहले मुझे क्लाइंट की लेज़र बनानी पड़ेगी। तो मैं क्या करूँगा, लेज़र क्रिएट कर लूँगा एक, क्रिएट लेज़र। जैसे कि मैं जिसका भी नाम डालना मुझे, जैसे मेरा क्लाइंट है कोई भी, उसका नाम जैसे कि D E R M A N Derman Shah, एक मेरा क्लाइंट है डरमन शाह, उसके नाम से मैंने उसे माल बेचना है मुझे। तो डरमन शाह को माल बेचते हैं तो जिसको माल बेचा जाता है वो हमारा सन्ड्री डेटर हो जाता है।
अब यहाँ पर आ रहा है एक करेंसी ऑफ़ लेजर मतलब यहाँ ये काम जो करेगा वो कैसे करेगा? रुपीज़ में या फिर करेंसी में? तो या तो को शिफ्ट के साथ यहाँ पे डॉलर साइन देना है, डॉलर साइन ही आ गया, या फिर एक और तरीका है, यहाँ पे स्पेस दे लो, ये करेंसी आ गई अपने आप, एंटर करते जाओ। अब ये कहाँ से बिलोंग करता है? यू, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम ऑफ़ अमेरिका, ठीक है, यहाँ से अमेरिका से बिलोंग करता है एंटर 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 और एंटर, ये कर दिया मैंने। इतना करने के बाद अब हमें डायरेक्ट इसको माल बेचना है। हम माल बेच रहे हैं इसे एंटर में जाएँगे। अब ये हमारे पास क्या है कि हम इन्वेंट्री नहीं कर रहे, इसलिए एफ एट में जाके माल बेचना है। एफ एट में माल बेचना है तो देखो ऑल टाइप प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आइटम मोड आ रहा होता है। ये आइटम मोड आपका ऑलरेडी आ रहा होगा। हमें क्या करना है कि हमें आइटम सेल नहीं करने, इन्वेंट्री नहीं शो करनी, बस इसमें इन अकाउंटिंग इन्फो शो करना है बस। तो ऑल्ट आई प्रेस कर देंगे इसके लिए तो पर्टिकुलर मोड आ जाएगा यहाँ पे, मतलब ये पर्टिकुलर मोड है, मतलब अकाउंटिंग मोड आ जाएगा। इससे क्या फ़ायदा रहता है कि हमें इन्वेंट्री इन्फो नहीं फिल करनी पड़ती कि हमने क्या क्या सेल किया है, क्या नहीं सेल किया है। इससे बस हमारा ये शो रहता है कि हमने इतने का माल सेल किया है। तो यहाँ पर रेफरेंस नंबर दे दूंगा, जिस रेफरेंस से मैंने माल सेल किया है उसका रेफरेंस नंबर दे दूंगा। जैसे बिल नंबर डाल दिया मैंने वन जीरो फाइव, ये one four zero, one four five zero zero one, इस तरीके से मैंने बिल नंबर डाल दिया, एंटर। अब किसे सेल कर रहा हूँ मैं? डरमन शाह को, ठीक है, डरमन शाह को सेलेक्ट कर लेंगे हम यहाँ से। और ये सारी हमें नेसेसरी फिल करनी पड़ती हैं, ये आप कर लीजिएगा, ये सब समझ में आ जानी चाहिए आपकी delivery note, dispatch to payment number, dispatch through destination, ये माल का ऑर्डर नंबर क्या है, पेमेंट मोड क्या है, ये सब चीज़ें आप फिल कर लीजिएगा, उसका एड्रेस क्या है, एंटर। अब यहाँ पे क्या है, हमने सेल्स की लेजर बनानी थी, माल बेचना था तो सेल्स की लेजर बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ ऑल्ट सी, सेल्स की लेजर बना के S A L E S sales account, मैंने sales account A double C O U N T. Sales account का ग्रुप कौन सा है, किसके अंडर आएगी, उसका हेड है sales account, enter enter enter, और ये मैंने एंटर कर रखा है। अब मैं माल उसे बेच रहा हूँ तो कितने डॉलर का बेच रहा हूँ, मैंने कहा उसे मैं एक हज़ार डॉलर का माल बेच रहा हूँ। तो यहाँ पर अभी तो ये इंडिया में आ रहा है, तो शिफ्ट के साथ मुझे डॉलर साइन देना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। शिफ्ट के साथ डॉलर साइन देंगे, मतलब शिफ्ट के साथ फोर्थ की चार नंबर वाली की दबा देंगे तो ये इस डॉलर का ही साइन आ जाएगा। एंटर करेंगे तो देखो फॉरेक्स अमाउंट है, मतलब एक हज़ार डॉलर की, एक हज़ार डॉलर है, तो उसमें हमारा अभी जो हम सेल कर रहे हैं उसमें इंडिया में कितने रुपए का डॉलर चल रहा है, ठीक है। मान लेते हैं जैसे कि अभी हमारा इंडिया में चल रहा है एट्टी टू रुपीज़, मतलब एट्टी टू का मतलब है बयासी हज़ार रुपये इंडियन वैल्यू में हमने उसे माल बेचा है।
ठीक है, एंटर। अब देखो यहाँ पे भी शो कर रहा है, आप चेक कर सकते हो यहाँ पे। एक हज़ार डॉलर का बयासी रुपये की एक डॉलर है तो बयासी हज़ार रुपये का हमने माल उसे बेचा है। एंटर एंटर, ये हमने पास कर दिया है। ठीक है, हमने उसे पास कर दिया ये। तो अब उसके लिए हमें चेक कहाँ पे करना पड़ेगा, एक बार हम डिस्प्ले में जाते हैं, अकाउंट बुक में जाएँगे और लेज़र पे क्लिक करेंगे और यहाँ से डरमन साग पे क्लिक करके देख लेंगे। तो ऑल टैब वन से डिटेल्स भी चेक कर सकते हो कि हमने कितने रुपए का माल बेचा है, बयासी हज़ार रुपये का। ठीक है, वहाँ से एक्सचेंज होके हमने एक हज़ार डॉलर का माल सेल किया तो बयासी हज़ार, बयासी रुपये की डॉलर थी एक, तो एक हज़ार इंटू एट्टी टू, तो मतलब बयासी हज़ार का माल हमने सेल कर चुके हैं। अब क्या करना है, हमें उससे पेमेंट रिसीव करना है भाई। माल तो हमने डॉलर में ही बेचा है, अब हम उससे पेमेंट भी तो रिसीव करेंगे। एंटर। अब क्या करना है हमें, एफ सिक्स, जिससे मैं हम पेमेंट रिसीव करते हैं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, कैश में पेमेंट नहीं ले रहे, हम क्या कर रहे हैं, बैंक में पेमेंट ले रहे हैं। तो इसके लिए हमें बैंक की लेज़र बनानी पड़ेगी, नहीं बनानी पड़ेगी? बैंक की लेज़र बनाएंगे तो ऑल्ट सी प्रेस कर दे रहे हैं, जैसे B A N K bank of I N D I India, bank of India में हम बी ए बैंक का हेड बैंक अकाउंट होता है, एंटर, और ये सारा सब कुछ फिल कर देना है आपको, नेसेसरी होता है ये फिल करना। ठीक है, एंटर, ये सारा सब कुछ फिल करना पड़ेगा आपको। अब किससे पेमेंट ले रहे हैं हम, डरमन शाह से। डरमन शाह का कितने रुपए डॉलर का था, कितने डॉलर का था हमारा, एक हज़ार डॉलर का माल बेचा था, तो हम कितने डॉलर लेंगे उससे, एक हज़ार डॉलर। तो शिफ्ट के साथ यहाँ पर भी हमें डॉलर का प्राइस साइन करना पड़ेगा। अब जैसे हम उससे पेमेंट ले रहे हैं तो उस टाइम कितना है का है डॉलर, ये चेक करना है हमें। अब मान लो जब हमने माल बेचा था उस टाइम बयासी रुपये का एक डॉलर था, अब जब हम उससे पेमेंट ले रहे हैं तो कितने का है, जैसे मान लो मैं ले रहा हूँ एट्टी थ्री का डॉलर है एक, तो हम उससे पेमेंट कितना रिसीव कर रहे हैं, तिरासी हज़ार रुपये। हमने माल बेचा कितने का था, बयासी हज़ार का। जब चेंज पेमेंट लेते टाइम डॉलर का रेट इंक्रीज हो गया तो हमारा ये पी एंड एल में आ जाना चाहिए। अब देखो कैसे चेक करेंगे हम इसे। पहले तो हम पी एंड एल में चेक करेंगे, ऑल टैब वन चेक करके देख लेंगे, सेल्स अकाउंट है हमारा, ठीक है, यहाँ पे ये दिखा रहा है प्रॉफिट है इस तरीके से। अच्छा, अब इसमें क्या है, पहले सबसे पहले जाएंगे हम डिस्प्ले में, अकाउंट बुक में और लेजर में, जिस नाम से हमने डरमन शाह को माल बेचा है वो आ गया। देखो अब ये दिखा रहा है कि हमने माल तो उसे बेचा था बयासी हज़ार का, बट उससे पेमेंट कितना ले लिया हमने, तिरासी हज़ार का। मतलब जब डॉलर का शायद डॉलर का रेट था बयासी रुपये जब हमने उसे माल बेचा, और जब उससे पेमेंट आया जब कितना था, एट्टी थ्री मतलब तिरासी रुपये। तो हमें एक हज़ार रुपये का मतलब एक रुपये पर डॉलर के हिसाब से बेनिफिट हो गया हमें तो एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो गया। ये देखो unadjusted forex gain and loss दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो अब इसका मतलब है ये अभी हमें एडजस्ट करना है कि हमें इतने का प्रॉफिट दिखाना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक एंट्री डालेंगे। एंट्री डालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, तो सबसे पहले एक लेजर क्रिएट कर लेते हैं। F O R E X forex gain enter, ये जाता है हमारा इनडायरेक्ट इनकम में। बस इतना ही करना है। और क्या है, अब एक जर्नल की एंट्री पास करेंगे हम इसमें। जर्नल की एंट्री अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे और एफ सेवन प्रेस करेंगे। तो बाई में तो रहेगा हमारा डरमन शाह, क्योंकि ऑल इनकम्स हमेशा इनकम्स होती हैं हमेशा क्रेडिट होती हैं। कितने की, एक हज़ार रुपये की। और टू में क्या करेंगे हम, फॉरेक्स गेन एंड लॉस, एक हज़ार रुपये एंटर और ये एंटर कर दिया हमने। ठीक है, ये एंट्री पास करने के टाइम ये एंट्री पास कर दी हमने। चाहो तो नरेशन भी शो कर सकते हैं। ठीक है, B E I N G being G double O D S good sold being F O R forex gain A D J U adjusted of one thousand dollar at the rate one R S. ये हमने नरेशन दे दिया है इसमें। अब हम चेक करेंगे जो हमारा पी एंड एल है वो कितने का दिखा रहा है। देखो हमारा जो इनडायरेक्ट इनकम है वो हमारी एक हज़ार रुपये की। पी एंड एल में भी चेक कर लिया हमने फॉरेक्स गेन, ये हमारा फॉरेक्स गेन हो चुका है, मतलब विदेश से हमें प्रॉफिट हुई है, करेंसी से प्रॉफिट हुई है। अब इसके लिए एक और तरीका है, डिस्प्ले में जाएंगे, अकाउंट बुक में जाएंगे और लेजर पे क्लिक करेंगे। लेजर के बाद हम किससे माल खरीद रहे थे, डरमन शाह से क्लिक करते हैं इस पर। तो देखो ये फॉरेक्स गेन दिखा रहा है हमें, हमने माल बेचा बयासी हज़ार का, पेमेंट ले लिया तिरासी हज़ार का, तो हमें क्या हुआ, एक हज़ार रुपये का करेंसी एक्सचेंज में हमें प्रॉफिट हो गया। ठीक है, तो आशा करते हैं आपको हमारी वीडियो सम, से आपको समझ में आया होगा। तो अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिएगा, हमारी वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूल।